महाराष्ट्र में ईडी की सरकार बनी है। ये बात अब खुद महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस ने कही है। विपक्ष के आरोपों से अलग उनका तात्पर्य ई यानी एकनाथ शिंदे और डी यानी देवेंद्र फडणवीस से था। चलिए ये तो हुई बतकही, लेकिन बड़ी बात ये हुई है कि शिंदे विश्वास मत जीत चुके हैं और इसी शक्ति परीक्षण से निकली कुछ रोचक बातों के बारे में हम आपको इस वीडियो के जरिए बताने वाले हैं। जैसे कि उद्धव एंड कंपनी यानी विपक्ष के पाले से आठ विधायक गायब हो गए। ये कैसे हुआ, ये हम आपको इस वीडियो के जरिए बताएंगे। साथ ही उस विधायक के बारे में बताएंगे जो कुछ दिन पहले उद्धव के समर्थन में रो रहा था, लेकिन फ्लोर टेस्ट की बारी आई तो शिंदे के साथ खिसक गया। लेकिन पहले आपको बताते हैं कि शक्ति परीक्षण में क्या हुआ। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाली बागी शिवसेना-बीजेपी गठबंधन सरकार ने सोमवार 4 जून को शक्ति परीक्षण की चुनौती को आसानी से पार कर लिया। 288 विधायकों वाली सदन में नई गठबंधन सरकार एक सौ चौंसठ वोट हासिल करने में सफल रही। ये बहुमत के जादुई आंकड़े से 144 से 20 वोट अधिक हैं, जबकि विपक्षी महाविकास अघाड़ी गठबंधन को केवल 99 वोट ही मिले हैं। अब आते हैं कि विपक्ष के 8 विधायकों के घटने की घटना पर। 3 जुलाई को BJP के राहुल नार्वेकर विधानसभा के नए अध्यक्ष चुने गए थे। विधानसभा अध्यक्ष पद के लिए हुए इस चुनाव में जहां नार्वेकर को एक सौ चौंसठ वोट मिले थे, वहीं Uddhav Thakre के नेतृत्व वाली Shivsena के उम्मीदवार राजन साल्वी को केवल 107 वोट मिले थे। यानी फ्लोर टेस्ट के एक दिन पहले तक विपक्ष के पास कम से कम 107 वोट थे, लेकिन आज जब सरकार पर फ्लोर टेस्ट की बारी आई तो विपक्ष 99 वोट पर सिमट गया। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि Congress के विधायक जीशान सिद्दीकी सदन में वोट डालने ही नहीं पहुंचे, जबकि Congress विधायक और पूर्व मुख्यमंत्री अशोक चव्हाण विजय वडेट्टीवार वोटिंग की प्रक्रिया खत्म होने के बाद सदन में पहुंचे। एनसीपी के विधायक संग्राम जगताप भी गायब थे। ये चारों रविवार को हुई वोटिंग में शामिल थे। वहीं Akhilesh Yadav के नेतृत्व वाली समाजवादी पार्टी के विधायक अबू आजमी, रईस शेख और एआईएमआईएम के विधायक शाह फारूक अनवर भी महाराष्ट्र विधानसभा में आज वोट डालने नहीं पहुंचे। साथ ही Uddhav Thakre कैंप के Shivsena विधायक संतोष बांगर विश्वास मत से कुछ मिनट पहले ही पाला बदलकर एकनाथ शिंदे खेमे के साथ हो लिए। ये वही संतोष बांगर हैं जो करीब एक हफ्ते पहले ही Uddhav Thakre के समर्थन में सार्वजनिक रूप से रो पड़े थे, लेकिन अब एकनाथ शिंदे खेमे में शामिल हो गए हैं। ऐसे में अब शिंदे गुट में Shivsena के कुल 40 विधायक शामिल हो गए हैं।
उधर Shivsena के Uddhav Thakre खेमे ने पार्टी के लिए नए विहिप भरत गोगावले को मान्यता देने के विधानसभा के नए अध्यक्ष के फैसले के खिलाफ सोमवार को सुप्रीम कोर्ट में एक नई याचिका दायर की। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने इसे 11 जुलाई को महाराष्ट्र के राजनीतिक संकट पर अन्य लंबित याचिकाओं के साथ सुनवाई के लिए सूचीबद्ध किया है। इससे पहले बागी Shivsena के चीफ विहिप भरत गोगावले ने विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर को एक याचिका देकर पार्टी के 16 विधायकों को विहिप का उल्लंघन करने पर निलंबित करने की मांग की थी। इस पर विधानसभा अध्यक्ष के कार्यालय ने पुष्टि की है कि 16 विधायकों को निलंबन के लिए नोटिस जारी किया जाएगा। खास बात यह है कि Shivsena प्रमुख Uddhav Thakre के बेटे आदित्य ठाकरे ने भी भरत गोगावले द्वारा जारी किए गए विहिप के खिलाफ मतदान किया है। ऐसे में उन्हें अयोग्यता की कार्यवाही का सामना करना पड़ सकता है।